जी हाँ साथियों, जिन भी कर्मचारी साथियों का PF कटता है उनके लिए एक अपडेट आई हुई है। साथियों बता दें आप लोगों को, इसमें बड़े बदलाव की तैयारी में है सरकार। जी हाँ, ईपीएफओ में सरकार बड़े बदलाव की तैयारी में, शादी शिक्षा के लिए पोर्टल के माध्यम से विड्रॉल संभव, बढ़ेंगी मिनिमम पेंशन लिमिट भी। तो साथियों कई बदलाव करने की तैयारी सोच रही है सरकार, जिसमें अगर बात करें तो यहाँ पर थोड़ी ज़्यादा सुविधाएं मिल सके, इसका जो और लाभ मिल सके जो इनका PF कटता कर्मचारियों का, इसके ऊपर काम किया जा रहा है। यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे देश की जो सबसे बड़ी सोशल सिक्योरिटी स्कीम चलाने वाली जो ईपीएफओ है, सरकार इसमें बड़े बदलाव की तैयारी में है। न्यूनतम पेंशन की लिमिट को मौजूदा एक हज़ार रुपये से बढ़ाया जा सकता है, तो रिटायरमेंट के समय पेंशन फंड में से आंशिक विड्रॉल की फैसिलिटी भी दिए जाने पर प्रस्ताव चल रहा है, यानी कि इस पर भी विचार चल रहा है। इसके अलावा इसके स्कीम को आकर्षक बनाने का भी प्रस्ताव है, जिसकी मासिक आय पंद्रह हजार से अधिक है। श्रम और रोजगार मंत्री मनसुख मंडाविया ने मंत्रालय के अधिकारियों और ईपीएफओ के सिस्टम को मिडिल क्लास और लोअर मिडिल क्लास सब्सक्राइबर के लिए प्रभावी तथा आकर्षक बनाने को कहा है। सरकार ईपीएफओ को बैंकों की तर्ज पर खड़ा करना चाहती है और इसके लिए नियमों में बड़े बदलाव किए जाने की तैयारी में है। एक रिपोर्ट के मुताबिक सरकार चाहती है कि शादियों, मेडिकल ट्रीटमेंट, बच्चों की शिक्षा के लिए आसानी से पैसे विड्रॉल की सुविधा को पोर्टल के माध्यम से ही इजाजत दे दी जाए। इसे लेकर जरूरी पड़ा तो सरकार बड़े पैमाने पर नियमों में बदलाव भी कर सकती है। तो इसको थोड़ा सा और लचीला और आकर्षक बनाने की जो है भरसक प्रयास कर रही है सरकार। भाई जो PF कटता है, आपका प्रोविडेंट फंड कटता है, ताकि उसका और ज़्यादा इस्तेमाल कर सके कर्मचारी अपनी इमरजेंसी पर या फिर अपनी सुविधाओं के हिसाब से, ज़रूरतों के हिसाब से। बाकी एक अच्छा कदम इसको सरकार का कह सकते हैं। तो थोड़ा सा लचीलापन बहुत ज़रूरी है, आवश्यकता के समय अगर ये काम आ जाए तो और भी अच्छी बात है। अलग अलग समय पर अलग अलग आवश्यकता होती है, जैसे बच्चों की शादी है, शिक्षा है, इस तरह के अवसरों पर अगर निकलवाने का मौका मिल जाए तो। तो बाकी आपका अपना क्या विचार है इस खबर के बारे में कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजिएगा सरकार के इस कदम के बारे में। साथियों अगर आप भी चाहते हैं Haryana में एजुकेशन से रिलेटेड Outsourcing Kache karmchari जुड़ी खबरें समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों साथ शेयर करें। Thank you very much.